एक कहावत तो आप सभी ने सुनी होगी हाथ कंगन को आर्सी क्या पढ़े लिखे को फार्सी क्या इस समय ऐसी परिस्तिती चल लही है कि सप्ताय में दो-तीन बैठके हो जाती है प्रिसासनिक तोर पर ऐसी ही एक बैठक 18 मई को आयुजित की गई जिससे कुछ बिंदू और बा वालों से संबंदित थी उसका इतना गलत इंटर्पेटेशन किया गया किस से लाखों प्रदेश के छात्र छात्राएं जो तैयारी कर रहे हैं वो अफसात की स्तिती में चले गया चिंता में चले गया उनको बेहद दुख हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक वरस में एक वित जबकि सच्चाई इससे बिलकुल अलग है मैं आपको यह भी बताऊंगा कि क्या सच्चाई है और मैं आपको यह भी प्रमार दूंगा इसी वीडियो में कि आपकी वेकेंसी कैसे आएगी पूरा प्रमार मेरे पास है तो सबसे पहले सुरुआत वहां से करते हैं कि यह कि इसे जल्ली कितने जल्ली डिस्पले किया जाए कॉन सा चैनल सबसे पहले दिहाता है बहुत सारे चैनल बहुत गंभीता से कार करते हैं लेकिन जो चोटे चैनल वो ऐसी ख़वरों को डिस्पले कर देते हैं, 18 माई की रात में एक ऐसी ख़वर टीवी जू चैनल पर डिस्पले की जिसम लिखा था एक वित्तिय वर्स में प्रदेश सरकार कोई भी वेकंसी नहीं करेगी कोई भी रिक्तिया नहीं निका लेगी जब कि ये कहीं ख़वर थी ही नहीं उस बैठक में उस सासनादेश में इसका वर्रण ही नहीं किया गया ऐसी किसी योजना पर विचार ही नहीं किया गया था उस सासनादेश में हम लोग भी बहुत अंदर तक जुड़े हुए हैं एक एक पल की ख़वरे हम लोगों को भी रहती हैं हम लोग भी इन चीजों में जोड़े रहते हैं अगले दिन बहुत सारे online संस्थानों ने इस ख़वर को दिखाया और उन्होंने भी इस पर चिंताव्यक्त की बहुत सारे लोग भुर्विट्थे संस्थान के पास भी call आये मेरे facebook पर भी बहुत सारे message आये तो ये जरूरी था कि जो लोग जिनका confidence नीचे हुआ है जिनका manoval नीचे हुआ है वो प्रेरित हों और एक सीधा सीधा प्रियासिस का ये था कि आप तक एक ख़वर वास्तिक रूप में पहुँचे जिससे आप analyze कर सकें और एक minute भी अपना बर्वाद ना करें ख़वर थी वित्तिय वर्स में किसी भी नए पत का सिर्जन नहीं किया जाएगा इस ख़वर को दिखाया जब गया तो इस तरीके से दिखाया गया किसी new channel द्वारा दिखाया गया अगले दिन ना तो किसी बड़े new channel ने उसको cover किया ना किसी बड़े समाचार पत्र ने कवर किया कुछ समाचार पत्रों ने गल्ती से लिख दिया बाद में उन समाचार पत्रों ने भी उसको खवर को मतलब प्राथमित्ता प्रमुकता नहीं दी खवर निकली कहां से 18 मही को मान्य मुखमंती योगी आदितनाज जी द्वारा एक बैठक की गई बैठक के बाद एक सासनादेश जारी किया गया जिसको आप upsasnades.com पर देख सकते हैं यह सासनादेश था यह इसकी संख्या है जो मैं आपको यहां प्रदर्सित कर रहा हूँ इस सासनादेश में लिखा गया यह वित्तिववाग से सम्मंदिश सासनादेश था किसको प्रेशित किया गया इस सासनादेश प्रेशित किया गया संजी मित्तल इसके बाद में लाश्ट में यह भी बताऊगा क्यों आपकी वेकेंसी आएगी उसका भी पूरा प्रमार यहां पर है एक और मैं आपको अभी जो है PDF दिखाऊंगा जिससे बिलकुल आपको इस पस्ट हो जागा कि ऐसी कोई बात नहीं पहले इसको देख लेते हैं इसमें विशाय था COVID-19 के काराल प्रदेश में लागडाउन होसित होने के फलसरूप उत्पन्द विशेस परिस्तिती में ब्याइप्रबंदन एवं मित्वियता के लिए दिशा निर्देश इसका जो चौथा और पांच माँ प्वाइंड था वो सीरे सीरे आप से संबंदित था मतलब परिच्छाओं से संबंदित था या पदों से संबंदित था अब देखिए आप आराब से दिखिए इस चौथे पॉइंट में लिखा क्या था मैं पढ़के बताता हूँ लिखा था विभाग ये कार प्रदाली में परवर्तन सूचना प्रदोगी के अंप्रियोग मतलब पहले जो विभागों में कार होता था उस कार प्रणाली में परवर्तन हुआ है बहुत सारे कार ऐसे होते तो जो पहले लोगों के द्वारग किये जाते थे आप सूचना प्रदोगयोगी के विकास के कारन वो कार कम्प्यूटर द्वारा किये जाने लगे जहां पर मैन पावर की जरूरत नहीं है और भी बहुत सारे परवर्तन आये इसमें कारों से अनेक पत बरतमान पर पेच्छ में आप प्रसांगिक हो गए है मतलब बहुत सारे पत ऐसे थे जो पहले रिलिवेंस थे जिनकी रिल कारवाई की जाए और ऐसे पदों का अब आगे बिल्कुल भी सिर्जन ना किया जाए जो अब बरतमान में आप्रसांगिक हो गए हैं तो सबसे पहले तो यह कहा गया कि जब हमारे भी घर में हमारे पास पैसा कम है तो हम यहीं कहेंगे कि सारे जरूरी कार पहले किये जाए लेकिन जो गैर जरूरी कार हैं जो आप्रसांगिक हैं हमारे परवार के हिसाब से उनको हम अभी ना करें उनको हम ऐसा कोई भी कार ना करें क्योंकि पूरा प्रदेश पूरा देश इस समय एक समस्चा से गुजर रहा है तो भहुत साब सब्दों में इसको लिखा गया कि उ कोई भी नई भरती नहीं आएगी जो कि बिलकुल भी भ्रामक और गलस सोचना थी दोसी बास समझ लीजिए इसके पाप जो पाँचमा पॉइंट था इसका विविन्द विभागों में सलायकार अध्यक्ष सदस्य यह बहुत बड़े-बड़े पद है यह परने में आसान लग कि जाती है यह अइस्थाई प्रकृति के पद है यह इस्थाई प्रकृति के पद नहीं है लिखा भी है देखे विविन विगावों सलाकार अध्यक सदस्य आधी आइस्थाई प्रिकृति के पदों की निउक्तिया की जाती है इन पदों के लिए सयोगी स्टाप की विवस्ता है तू कोई नया पद सर्जितना किया जाए यदि यह आइस्थाई प्रिकृति के पद निउक्त करने आवस्यक हों तो इनको तो नुक्त की आ लेकिन जो surplus staff इनके साथ होता है छे लोग़ों का अलग से driver होता है इनका अलग से माली होते है तीनती servent मिलते है इस staff जाये बल्कि इनकी नुक्ती करके जो surplus staff है सहिदि pillow की Saigyoss की विवस्ता surplus staff से अथपा outsourcing से की जाए मतलब इनको न्युक्ति ना दी जाए बलकि जो already आपके पास लोग है जो surplus staff है उस surplus staff से क्या किया जाए काम चलाए जाए इन दो points के अलावा इस बैठक में आप से सम्मंदेत आपकी नौकरी से सम्मंदेत कोई भी सूचना नहीं थी कोई भी point नहीं था बिल्कुल गलत तरीके से आपके सामने तक्षों को प्रेसित किया गया मैं एक बड़े भाई के तोर पर आप से कहता हूं पूरी guarantee के साथ आज तक मैंने जितनी भी खवर आपको दी है एक भी खवर गलत नहीं हुई है और अगले दो महीने में वेकेंसी आएंगी और क्यों वेकेंसी आएंगी अब मैं इसका प्रमाद आपको देने चलना हो बहर से देखिए इस समय अगर आप लोग देखें तो आपके पास कौन-कौन सी वेकेंसी हैं यह सब पुरानी वेक पी के बाउन हजार पद भी आपके पुराने हैं यह सारी वेकेंसी आनी है क्लियर आरो यारो भी पुरानी भी आनी है और नई भी आनी है इसी वित्ती वर्स में यह सब पातरता परिक्षा है और पातरता परिक्षा का नियम ही होता है कि हर वर्स आयो जित की जाएंगी वैकेंसी के पीछे राजनितिक पृति बद्धता भी है क्योंकि आप जानते हैं समझ लीजिए इन वैकेंसियों के आने का कारण क्या है आपका आप सभी लोग जानते हैं कि 2022 में चुनाओ है अगर हम 2020 से लेके 2021 तक नियुक्तियां करेंगे तब हम 2022 से पहले उनको नियुक्ति दे पाएंगे इसका मतलब है परिच्छा हमें 2020 के मिट से लेके 2021 तक करानी पड़ेगी तब हम इस कंडिशन में होंगे कि नियुक्ति 2022 में दे पाएं 2022 चुनाओं का साल है और आप जानते हैं पिछले बहुत सारे मैनों से इस बर्स कोई भी वैकेंसी नहीं आई है सरकार भी दबाव में कोई भी सरकारिय नहीं चाहती कि उसका युवा उससे न राज हो आप लोग बिलकुल बिलकुल विस्वस्त रहे एक लाग पदों पर वैकेंसी अगले दो महिनों में आपके समक्ष आने वाली है अलग-अलग विभागों की एक लाग पदों पर और आप जानते हैं इसी करम में 69,000 में जो लोग सामिल थे जितनी तेजी से कार उनकी न्यूपती का चल रहा है आपने इतना फटा-फट कार किसी भी न्यूपती का नहीं देखा होगा है तो यह जितनी भी वेकेंसीज है मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं मेरा वीडियो आज आप से दे रहा हूं सभी वेकेंसीज बहुत जल्दी आपके सामने होंगी क्योंकि कोई भी कोई भी सरकार अपने युवाओं को नाराज नहीं करना चाहेगी और जो यह ध्रामक खबने उनी है यह तोटल बिल्कुल क्या है गलत है जिनकी कोई प्रसाग्रिक्ता नहीं है अब मैं को बो प्रमार देता हूं जो इस सिद्ध कर देगा कि कैसे वेकेंसी आईगी वह भी देख लीजिए यह मैंने आपको बताया पूरा है यह जो है पत्र था आप अगर इसको आपको देखना है इस पत्र को तो आप मैंने इसका नंबर बताया आप सास यूपी डॉट सासनाद इस.com पर चले जाएए उत्तर प्रदिस गवर्रेमेंट की यह पत्र आपको मिल जाएगा संजी मित्तल का है और इसकी पूरे दावे के साथ गारंटी लेता हूं इस पत्र में कोई भी ऐसी बात नहीं है सारी भ्रामक ख़वर हैं आप भूल जाएए मैं अब दूसरा प्रू प्रेज किया गया आपका कब 18 माई को और उसके तुरंट दो दिन बाद एलेक्रिसिटी सर्विस कमीशन यूपी पावर कार्पोरेशन लिम्टेड देखना है आप पीडियापको मैं बढ़ा कर देता हूं 20 तारिक को एलेक्रिसिटी सर्विस कमीशन इसकी योगता मुझे न निकाली गई आप यहां पर देख लिए जब यह पत्र खतम होगा आप इसकी भी साइट पर देख लेते हैं बड़ा बड़ा मैं आपको बता रहा हूं 25 2020 को यह वैकेंसी निकाली गई आप देख लिए तो तुरंथी दो दिन बाद आपको इसका प्रमार भी मिल गया कि ऐसी कोई बात नहीं है बलकि सभी वैकेंसी आपकी जैसी आनी है उसी किरम में आएंगी मेरा आप सभी छोटे भाई वहनों से अन्रोध है जो जिस मनन के साथ पढ़ाई कर रहे थे आप उसी मनन के साथ पढ़ाई करिए क्योंकि किसी भी परिच्छा की तैयारी के लिए आपको 6 माह का समय चाहिए होता है अगर आपने अवसाद में चिंता में अपना एक दिन भी खराब कर दिया तो भिरामक खवरों की चकर में अपना एक दिन भी खराब ना करें यहां पर कोई लालसा नहीं है बलकि ईमांदारी से आपके सामने कुछ पृस्तुत करना चाहता था गी सभी वेकंसी जाने वाली हैं किसी की भी बात पर आप कोई भी ऐसा वचार्ड़न है ऐसी कोई बात होनी ही नहीं थी ये खबर ही बहुत गलत तरीके से फैलाई और उड़ाई गई कि बढ़ एक न्यूज चैनल ऐसा है जिसने बहुत इस तरीय भी नहीं कहा जा सकता जिसने गैर जिम्मेदार तरीके से ब्रेकिंग न्यूच की होड में उसको डिस्पिले कर दिया और आप सब लोगों को इतने दिन चिनताम डाल दिया हजारों मेसेज मुझे मिले है ना तो आप बिलकुल ही इन चीजों से दूर रहते हुए आगे बढ़िये टार्गिट वितालों क इंस्टिटूट आप सभी लोगों के स्वस्त की और उज्वल्भविस्त की कामना करता है हम सभी बिलकुल प्रते खबर पर आपके सामने खड़े रहेंगे ये खबर पूरी तरह गलत है और अगले एक माह में इसकी पुष्टी भी हो जाएगी हाला कि पुष्टी तो दो द अन्माद, नमस्का